भगवान श्री गणेश जी को हर एक पूजा में सबसे पहले उन्हीं की पूजा या आराधना की जाती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब भगवान गणेश जी का सर कटा था और उन्हें हाथी का सर लगाया गया था, तो सभी देवी देवताओं ने उन्हें एक वरदान दे दिया था कि हम सबकी पूजा से पहले तुम्हारी पूजा की जाएगी, तभी हमारी पूजा सफल मानी जाएगी। तो भगवान गणेश जी को सभी देवी देवताओं से पहले इसीलिए पूजा जाता है। Hello everyone, my name is Arzoo and welcome to my YouTube channel. तो आज है गणेश चतुर्थी, इसलिए आप सभी को हैप्पी गणेश चतुर्थी। और आज के दिन आप सोच भी नहीं सकते हमने क्या प्लान किया है भगवान गणेशा के लिए। आज गणेश चतुर्थी के दिन हमने भगवान गणेश जी के लिए उनकी बहुत ही प्यारी सी डिश बनाई है या बहुत ही प्यारी सी प्रसाद बनाई है, जो कि है मोदक। नहीं, मोदक तो आज बहुत सारे लोग चढ़ाएंगे, लेकिन आज हमने भगवान गणेश जी के लिए उनकी बहुत प्यारी प्रसाद बोल सकते हैं, बहुत फेवरेट डिश बोल सकते हैं, paan बनाया है। हमने घर पे ही आज paan तैयार किया है, वो भी एक नहीं, दो नहीं, पूरे इक्यावन तरह के पानों को हमने तैयार किया है भगवान गणेश जी के लिए। इक्यावन तरह के paan आज हमने तैयार किए हैं भगवान गणेश जी के लिए। लेकिन इसमें भी एक ट्विस्ट है, और वो ट्विस्ट ये है कि हमने इक्यावन तरह के paan सिंपल नहीं तैयार किए हैं, मतलब इक्यावन अलग अलग फ्लेवर्स के paan तैयार किए हैं। इक्यावन फ्लेवर्स के paan तैयार करना बहुत मुश्किल हो गया था। उससे भी ज़्यादा मुश्किल ये हो गया था कि इक्यावन तरह के पानों के नाम ढूंढना, जो कि हमें कहीं से भी नहीं मिले। तो फाइनली ढूंढ के, समझ के, बना के हमने इक्यावन तरह के paan बनाने का सोचा। पहले उसका सामान कलेक्ट किया सारा का सारा, फिर कुछ paan की शॉप्स पे या paan के ट्यूटोरियल्स को देखते हुए paan बनाना सीख लिया था, और फिर उसके बाद में हमने भगवान जी के लिए इक्यावन paan खुद बनाए। इक्यावन तरह के paan बनाने के लिए खूबसूरत सी प्लेटिंग भी की है, जिसमें हमने सारे पानों को अरेंज किया है फ्लावर्स के साथ, यानी रोज पेटल के साथ और चेरीज के साथ में। आज paan बनाने में सीरियसली बहुत अच्छा लगा, ऐसा लगा जैसे प्रोफेशनल है, कब से बना रहे हैं, क्योंकि इक्यावन paan फटाफट से बनाए तो काफ़ी मज़ा आया। आप देखना वीडियो के अंदर कि हमने इक्यावन तरह के paan कौन कौन से बनाए और किस तरह से बनाए।
भगवान ganeshji का नाम लेके सबसे पहले हमने ये ट्रे बनानी स्टार्ट करी, जिसमें बाउल्स लगाने थे ताकि हम इनमें अपने इक्यावन तरह के पान रख सकें। फिर हमने ट्रे के सारे बाउल्स को अच्छे से ट्रे पे स्टिक कर दिया था ताकि कोई भी पान रखने में दिक्कत नहीं हो। ये पान के पत्ते, रोज़ पेटल्स और ये सारा पान बनाने के लिए जो सामान यूज़ होता है वो है। और ये एडिशनल सामान जैसे फ्रूट्स, चॉकलेट, कैंडीज़ जो कि पान की फीलिंग के लिए यूज़ होगा। ये सारा का सारा सामान अरेंज करने के बाद में हमने प्लान कर लिया था कि अब पान बनाना शुरू किया जाए। ये चेरीज़ को स्टिक पे लगा के रेडी कर दिया ताकि पान जैसे ही बने हम उस पर लगा सकें। ये पान के ऊपर हमने कोटिंग करनी स्टार्ट कर दी है। ये कोटिंग का काम पापा कर रहे थे मेरे, उन्हें हमने पूरा तैयार करके आज काम पे लगा दिया था कि आज पान बनाने में हमारी हेल्प की जाए। ये हम फटाफट से अपना काम निपटा रहे हैं ताकि जल्दी से कर सके। ये हमारे कुछ पान तैयार हो रहे हैं। सबसे पहले ये हमने कत्था और चूने का पेस्ट लगा करके रख दिया है और अब उसके बाद में हम इसकी मेकिंग करेंगे।
paan बन रहा है हमारा। सबसे पहला पान है जो कि है सादा पान, तो सबसे पहले सादा पान बन रहा है।
ये हमारी पान की मेकिंग स्टार्ट हो गई है। सारे आइटम्स फिल करके हम पान रेडी करते जा रहे हैं। ये हमारा खजूर पान है जिसमें हमने सिल्वर कोटेड खजूर डाले हैं। इस तरह से हमने बहुत सारे पान बना लिए जिनकी डिटेल डिस्क्रिप्शन में है और स्क्रीन पे भी दिख रही है। इसी तरह अलग अलग फ्लेवर्स के पान रेडी होते जा रहे हैं। ये काजू का पान है। हमने सभी ड्राई फ्रूट्स के पान रेडी किए हैं, काजू, बादाम, किशमिश। ये गुलाब का पान है। ये पान है अंजीर का पान जो कि एक डिफरेंट सा फ्लेवर देगा। ये जैम्स का पान बनाया है और काफ़ी सारे पान रेडी हो चुके हैं। सभी पान की मेकिंग दिखा पाना पॉसिबल नहीं था वीडियो में। ये चॉकलेट का पान है, इसमें हमने डेयरी मिल्क डाली है। वाइट चॉकलेट का भी पान बनाया है इसी तरह मिल्की बार ऐड करके।
और ये फटाफट से नेक्स्ट बैच भी तैयार हो रहा है, क्योंकि इक्यावन पान है तो टाइम लगेगा। ये हमारे इतने सारे पान, ये हमारा मैंगो का पान है, इस पे हमने रियल मैंगो डाला है, रियल मैंगो कट करके इसके ऊपर रखा है। ये कीवी का पान है। फ्रूट्स के जितने भी पान हैं उनमें हमने रियल फ्रूट्स ही ऐड किए हैं। ये पाइनएप्पल का पान है, इसमें हमने पाइनएप्पल कट करके डाला है। ये इतने सारे पान रेडी हो चुके हैं। हमारे पास नेक्स्ट पान चोको पाई का है। ये चोको पाई डाली है हमने इसके अंदर। ये चोको पाई का पान रेडी हो रहा है। ये एक अलग आम पापड़ का पान है जिसे अमावट पान भी कहते हैं। ये हमारे बाकी बचे हुए पान तैयार हो रहे हैं जो कि अलग अलग फ्लेवर्स के हैं। ये जो मैं पान तैयार कर रही था खसखस का पान। इस तरह से सारे के सारे पान तैयार होते गए और हमने ये माउंटेन की तरह प्लेटिंग कर ली है अच्छे से। दिखने में बहुत सुंदर लग रहे थे। रोज़ पेटल और चेरीज़ भी ऐड हो चुकी है अब इनके साथ में। पूरी फ्रेगरेंस अच्छे से आ रही थी जिसमें पान के पत्ते, रोज़ पेटल और अंदर डाले हुए सारे इंग्रेडिएंट्स।
ये इतने सारे पान हैं जो कि ऑलमोस्ट इक्यावन फ्लेवर्स के हैं और सारे ही डिफरेंट है एक दूसरे से, टेस्ट के अंदर सारे डिफरेंट है। ये इस तरह से हमने इसको डेकोरेट किया है जिसमें रोज़ पेटल के साथ में हमने चेरीज ऐड कर दी है और कोई एडिशनल सिल्वर कोटिंग नहीं की है, क्योंकि माना जाता है आजकल कि भगवान को वो नहीं चढ़ानी चाहिए, तो हमने उसका कुछ भी यूज़ नहीं किया है। सिंपल चीज़ों का यूज़ किया है जो भगवान को चढ़ाई जानी चाहिए। उस तरह से हमने इक्यावन अलग-अलग टाइप के फ्लेवर्स को इसके अंदर फिल किया है।
कौन सा पान किस में है इसके लिए हमने स्लिप्स भी लगा दी हैं ताकि आसानी से पता चल जाए कि कौन से बाउल में कौन सा पान है, क्योंकि ये विजुअली सेम से लगते हैं। ये स्लिप लगाने के बाद तो और भी सुंदर लग रहे थे। ये इक्यावन पान की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। अब हम
पान चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा, लड्डुवन का भोग लगे संत करे सेवा।
वहाँ पंडित जी पानों के नाम पढ़ने में लग गए कितनी देर तक, सब लोग देख रहे थे उन्हें। फाइनली उन्होंने रखा प्रसाद और भगवान जी को भोग लगाया। आज के गणेश चतुर्थी के दर्शन बड़े ही सुंदर थे। उन्होंने हमें प्रसाद के रूप में paan दिया और ये येलो ganeshji का दुपट्टा भी दिया। वहाँ सभी लोगों को ये इक्यावन तरह के paan बहुत सुंदर लगे और बहुत अच्छे लगे। हमने भगवान के दर्शन किए और आज के दिन ऐसे हमने एंजॉय किया।
वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और इसी तरह के और इंटरेस्टिंग और मज़ेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये इक्यावन तरह के paan कैसे लगे।